Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Career Tech Funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cits admission 2023 के रिगार्डिंग ऑफिशियली आपका counselling process step by step क्या होने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। मिनिमम मार्क्स आपके कितने होने चाहिए काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करने के लिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। इंस्टीट्यूट सिलेक्शन किस तरह से करेंगे, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग जो स्टार्ट हो चुकी है 22 जुलाई से, उसकी फाइनल merit list यानी कॉलेज आपको कब तक अलॉट होगा, कितने दिन में आपका काउंसलिंग फर्स्ट काउंसलिंग का result आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ बात करेंगे क्या बॉयज़ NSTIW में एडमिशन ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, क्योंकि उनके कॉलेज चॉइस में NSTIW का भी ऑप्शन आ रहा है। तो इन सभी टॉपिक्स पर हम डिटेल में बात करने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे ऐसी ही cits से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आगे भी हम फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के बाद जो सेकेंड राउंड काउंसलिंग होगी, कॉलेज ट्रांसफ़र होगा, थर्ड राउंड काउंसलिंग होगी, स्पॉट एडमिशन होगा, सभी पर हम डिटेल में आपको वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे, आपके डाउट्स क्लियर करते रहेंगे। आप हमारे TELEGRAM GROUP पर भी जुड़ सकते हैं। TELEGRAM GROUP का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप TELEGRAM GROUP से भी जुड़ सकते हैं। Career Tech Funda नाम से हमारा TELEGRAM GROUP है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले हम स्टेप बाय स्टेप जानते हैं काउंसलिंग प्रोसेस कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट स्टेप में करना होगा log in through candidate login already provided, यानी यूज़र आईडी और पासवर्ड जो आपके पास है फॉर्म फिल करते टाइम आप उसके थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। cits के पोर्टल पर आपका प्रोफाइल ऑलरेडी क्रिएटेड है, यानी लॉगिन करते ही आप अपने प्रो-, प्रोफाइल वाले सेक्शन पे चले जाएंगे। देन वहाँ पर आपको सेलेक्ट इंस्टीट्यूट चॉइस का ऑप्शन आ जाएगा, आपको वहाँ पर फर्स्ट काउंसलिंग राउंड पे क्लिक करना है। देन आपको सेलेक्ट इंस्टीट्यूट चॉइस यानी आपको इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करने का, कॉलेज चॉइस करने का ऑप्शन, पांच ऑप्शंस आ जाएंगे। तो वहाँ पर आप अपने ट्रेड की जो भी ट्रेड है आपको पहले से वहाँ पर मेंशन्ड है, आपको उसी ट्रेड से रिलेटेड जितने भी कॉलेज हैं, जिस भी कॉलेज में आपके ट्रेड की सीट है वो कॉलेज के ऑप्शंस आपको खुलकर आपके सामने आ जाएंगे। तो आप जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसको आप फर्स्ट प्रेफरेंस दीजिए, देन सेकंड, देन ऐसे ही अल्टरनेट करके आप पांच कॉलेजेस चॉइस कर सकते हैं। देन आपको क-, जब कॉलेज चॉइस कर लें तो आपको पा-, पे काउंसलिंग फ़ी यानी आपको काउंसलिंग फ़ी पेमेंट कर देना है, उसका भी आपको लिंक वहाँ पर ऑप्शन प्रोवाइड है, वहाँ से आप काउंसलिंग फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो स्टेप है वो बोल रहा है कि यहाँ पे verify and change institute choice as per the dynamic ranking displayed in your login till allotted date and time, यानी 24 तक आपकी डेट है, आप काउंसलिंग फर्स्ट राउंड की 24 तक होने वाली है, तो 24 की शाम तक आप डायनेमिकली आपकी रैंकिंग वहाँ शो होती रहेगी। आप फर्स्ट चॉइस, जिस फर्स्ट चॉइस पर आप जिस भी कॉलेज को सेलेक्ट किए हैं उस उस पर आपको रैंकिंग, आपकी पोजीशन शो होती रहेगी। वहाँ पर जनरल की कितनी सीट्स अवेलेबल हैं और आपकी आपकी पोजीशन यानी आपकी रैंक वहाँ पर उस कॉलेज में कितनी शो हो रही है वो आपको देखने को मिल जाएगी। और ये रैंक आपकी अल्टरनेट चेंज होती रहेगी क्योंकि आपसे जन ज़्यादा मार्क्स वाला स्टूडेंट जब वहाँ पर लॉगिन सॉरी काउंसलिंग करेगा, अपना कॉलेज सेलेक्ट करेगा, तो आपकी ऑलरेडी क्या हो जाएगी, जो पोजीशन है, जो रैंक है वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी। ठीक है। और अगर आपका फर्स्ट चॉइस जो कॉलेज आपने सेलेक्ट किया है वहाँ पर आपके येलो कलर का बॉक्स आ रहा है, यानी वहाँ पर सीटें फुल हो चुकी हैं, आपको वहाँ पर सीट नहीं मिलेगी। तो आप सेकंड ऑप्शन में जो कॉलेज चॉइस किए हैं उसको फर्स्ट ऑप्शन में सेलेक्ट करके आप उस कॉलेज की रैंक देख सकते हैं। और यहाँ पर choice will automatically finalised at the end of the allotted time, यानी लास्ट डे यानी 24 की शाम तक आप जो भी कॉलेज फर्स्ट चॉइस पर लॉक किए रहेंगे उसको फाइनल मान लिया जाएगा और वहाँ पर अगर आपकी सीट अवेलेबल है तो उस कॉलेज को आपको अलॉट कर दिया जाएगा। देन नेक्स्ट क्या है, institute will be allotted as per A I C E T marks, reservations and availability of your institute choice. यानी पांच कॉलेजेस जो आपने चॉइस किया है उसमें आपके रैंक के अकॉर्डिंग पांचों कॉलेजेस में जिस भी कॉलेज में आपकी रैंक आ, मिलेगी उस कॉलेज को आपको फाइनली अलॉट कर दिया जाएगा। फर्स्ट चॉइस में जो डाला है अगर उसमें आपकी रैंक नहीं आ रही है तो आपको सेकंड नंबर का कॉलेज जो आपने सेलेक्ट किया है उसमें उसको लॉक कर दिया जाएगा, या फिर थर्ड या फोर्थ या फिर फाइव, यानी पांचों कॉलेजेस में से किसी को भी आपको अलॉट कर दिया जाएगा। फिर go to nearest N S T I and get get the document verification verified, get provisional admission. यानी आपको देन जब ये कॉलेज लॉक हो जाएगा देन आपको दो दिन का समय मिलेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जिसे Provisional Admission भी कहते हैं। दो दिन में आपको Provisional Admission करा लेना है। इसकी भी डेट एक आएगी, उस पर भी आपको वीडियो मिल जाएगा, उसके थ्रू आपको पता चल जाएगा कि कब आपको Provisional Admission के लिए जाना है। Provisional Admission आप कहाँ करा सकते हैं, क्या आई टी ओ टी में भी करवा सकते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं, आई टी ओ टी में Provisional Admission नहीं कराना है, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आई टी ओ टी में नहीं होगा, सिर्फ एन एस टी आई कॉलेज में होगा।
जो भी आपके पास एनएसटीआई कॉलेज है तो आपको वहीं पर जाके आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या Provisional Admission करवाना है। अदर आईटीओटी में आपको नहीं जाना है। अगर आपके स्टेट में एनएसटीआई नहीं है तो आपको दूसरे स्टेट में जाके अपना Provisional Admission करवाना पड़ेगा, लेकिन आपको Provisional Admission कहाँ होगा, सिर्फ एनएसटीआई कॉलेज में होगा। नेक्स्ट जो है choose transfer of institute if you have not got your first choice, यानी आप अगर फर्स्ट चॉइस आपने जिसे दिया था उसमें एडमिशन नहीं मिला है तो आप ट्रांसफ़र के लिए भी कर सकते हैं, ट्रांसफ़र इंस्टीट्यूट भी कर सकते हैं, उसका भी ऑप्शंस आता है। लेकिन ट्रांसफ़र इंस्टीट्यूट में आपको सीट तभी मिलेगी जब फाइनल एडमिशन के बाद उस कॉलेज में सीट खाली रह जाती है, तभी आपको ट्रांसफ़र का लाभ मिलेगा, नहीं तो ट्रांसफ़र कराने से भी आपको वहाँ पर सीट नहीं मिलेगी। नेक्स्ट जो प्रोसेस है, नेक्स्ट प्रोसेस है proceed with photo and original document directly to the allotted institute on the day of opening, completing the admission process and attend classes. यानी Provisional Admission के बाद आप नेक्स्ट जो प्रोसीड रहेगा, जब कॉलेज ओपन होगा देन वहाँ पर कॉलेज ओपनिंग के दिन आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ जाना है डायरेक्टली जिस कॉलेज में आपकी सीट अलॉट हुई है, जिस कॉलेज को आपको अलॉट किया गया है, वहाँ पर आपको जब कॉलेज ओपन होगा तो वहाँ पर जाकर आपको फाइनली अपना एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करना है विथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, यानी वहाँ पर विथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ वहाँ पर उपस्थित होना है और वहाँ फाइनल एडमिशन करवा के आप वहाँ पर क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये स्टेप बाय स्टेप आपका काउंसलिंग प्रोसेस है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो आपका मिनिमम मार्क्स कितने होने चाहिए, कितने होने चाहिए कि आप काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ एक ओवरव्यू जो ऑफिशियली प्रोवाइड किया गया है, यानी आपके पास आपके अगर जनरल कैंडिडेट हैं, आपके 33 मार्क्स आ रहे हैं किसी भी ट्रेड में, तो आप आ, जो है इसमें काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर ओबीसी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं, 29 मार्क्स हैं तो भी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और एससी एसटी पीएच कैंडिडेट्स हैं तो भी आप यहाँ पर 20 नंबर आ रहे हैं, आप काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन ये बिल्कुल भी गारंटी नहीं है कि आपको इतने नंबर पर कॉलेज मिल सकता है, लेकिन आप यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मे बी आपको मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, क्योंकि अगर आपके आपसे ज़्यादा, अ, हाईएस्ट नंबर वाले स्टूडेंट्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, एससी कैटेगरी में हैं, तो आपको कॉलेज वहाँ पर नहीं भी मिलेगा, और अगर सीटें रह जाती हैं तो मिल सकता है। यानी ये क्राइटेरिया सिर्फ आप काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं उसका है, यानी आपको मिनिमम मार्क्स अगर इतने हैं तो आप काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अगर इससे भी कम है तो आप वहाँ पर आ, आपका पार्टिसिपेट करना बिल्कुल भी सही नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पर आपको काउंसलिंग के लिए एक हज़ार रुपये पे करने हैं, ये बात आपको पहले से ही पता है। नेक्स्ट हम यहाँ पर फेज़ ऑफ काउंसलिंग, तो जैसा कि आप सभी को पता है फेज़ ऑफ काउंसलिंग क्या होने वाला है। फर्स्ट, फर्स्ट फेज काउंसलिंग होता है, सेकेंड फेज, थर्ड फेज और स्पॉट एडमिशन होता है, ठीक है। अब यहाँ पर इंस्टीट्यूट सिलेक्शन किस तरह से करना है, तो all eligible candidate will have log in and select their choice of institute, यानी कॉलेज आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। मिनिमम फाइव इंस्टीट्यूट, यानी कम से कम पाँच कॉलेज आपको सेलेक्ट करने हैं। और अगर आपके कॉलेज दो ही दिखा रहे हैं, तीन ही शो हो रहे हैं आपके ट्रेड के कॉलेज, तो आपको तीन ही कॉलेज सेलेक्ट करने होंगे। Two day time will given selecting and finalising the institute choice, यानी जो आपको दो दिन तीन दिन का समय मिला है फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की, उतने दिन में आप कॉलेजेस सेलेक्ट कर सकते हैं, फाइनल कर सकते हैं। और चौबीस यानी कल की डेट में आप अपना फाइनल कॉलेज सेलेक्ट करके छोड़ दीजिएगा, फ़ी पेमेंट कर दीजिएगा, एप्लीकेशन फ़ी, देन आपका क्या होगा, कॉलेज जो है वो फ्रीज कर दिया जाएगा। At the end of the day selected college will freeze and no further change in choice can be done, यानी कल के दिन आपका जो फाइनल कॉलेज रहेगा, जो पांच कॉलेजेस आप सेलेक्ट किए रहेंगे, जो भी नंबरिंग आप दिए रहेंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड कॉलेज का ऑप्शन, उसको फ्रीज कर दिया जाएगा, यानी उसके बाद आप उन कॉलेजेस में चेंजेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। To assist candidate choosing realistic choice and candidate tentative ranking in institute based on marks and other candidate choice is displayed in the candidate dashboard, यानी आपके डैशबोर्ड पे आपकी रैंक शो हो, हो रही होगी ऑलरेडी, जो फर्स्ट चॉइस पर आपने सेलेक्ट किया है आप उसमें अपनी रैंक देख सकते हैं, ठीक है। Next the ranking displayed dynamic and ठीक है will change depending upon the choice. Higher ranked candidate, this ranking is shown only for indicative purpose and is not final. यानी एक तरह से ये इंडिकेटिव पर्पस के लिए रहेगा, यानी आपसे हायर रैंक का स्टूडेंट अगर काउंसलिंग करा लिया उसको आप, तो क्या होगी, ऑटोमेटिक आपकी रैंक बढ़ जाएगी। फिर जो है आपकी रैंक बढ़ जाएगी, फिर वहाँ पर आपको सीट मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये आप जो है कॉलेज के थ्रू फाइनल किया जाएगा। The ranking shown on the screen will guaranteed a candidate has choice of institute, यानी रैंकिंग शो हो रही है, इसका मतलब है कि आपने जो कैंडिडेट है उसने इंस्टीट्यूट को चॉइस कर लिया है, यानी विल नॉट गारंटीड, वो गारंटी इंस्टीट्यूट के थ्रू नहीं ली जा रही है कि आपको वो कॉलेज प्रोवाइड कर दिया जाएगा। फिर नेक्स्ट जो स्टेप है, candidate can change his her choice and number of times to check his probability of getting a seat in their first choice, यानी जो पांच कॉलेजेस हैं आप अल्टरनेट करके पहले पहले नंबर पर उन पांचों कॉलेजेस को बारी बारी से रख के देख सकते हैं कि आपकी किस कॉलेज में रैंक बन रही है। देन यहाँ पर आप पेमेंट ऑफ फ़ी करेंगे।
यानी candidate can pay their counselling fee any time during two days, यानी आप जो तीन दिन का ये काउंसलिंग चल रहा है इसमें आप किसी भी दिन आप काउंसलिंग फ़ी पेमेंट कर सकते हैं, यानी कल भी आप कर सकते थे, जिन लोगों ने कर दिया ठीक है, जिन्होंने नहीं किया वो आज भी पे कर सकते हैं, और अगर आज नहीं करते हैं तो कल फाइनली आप पे कर दिया जाएगा, तो आपका कॉलेज यहाँ पर फ्रीज कर दिया जाएगा, नहीं तो आप अगर माना ही नहीं जाएगा। अगर आप काउंसलिंग फ़ी नहीं पेमेंट करते हैं तो आपकी काउंसलिंग यहाँ पर रद्द कर दी जाएगी। देन यहाँ पर first round counselling merit list आपको कब प्रोवाइड की जाएगी, तो based on A I C E T marks and the choice of the candidate and institute will allotted to all eligible candidate for all available seat. यानी जो A I C T marks है उसकी रैंक के अकॉर्डिंग जो है कैंडिडेट ने जो कॉलेज चॉइस किया है उसको फाइनल लॉक कर दिया जाएगा। If the first choice if the candidate is not available then his second choice and so on is allotted. यानी अगर फर्स्ट चॉइस आपने जो किया है वहाँ पर आपकी रैंक नहीं मिल रही है, वहाँ पर सीट नहीं मिल रही है, तो आपको सेकेंड चॉइस का कॉलेज पर आ, आपको सीट मिल जाएगी। और सेकेंड पे भी नहीं मिल रही है तो आपने थर्ड चॉइस पे जो सी कॉलेज चूज़ किया है वहाँ पर आपको अलॉट कर दिया जाएगा। देन यहाँ नेक्स्ट क्या है, candidate can view the institute allotted to him his login and print his institute allotment notification. ठीक है, जो कॉलेज आपको अलॉट होगा वो आपका दो से तीन दिन में उसका result आ जाएगा। उसका result भी आपको जैसे ही लॉगिन आप करते हैं अपने cits के पोर्टल पे, तो आपका प्रोफाइल जहाँ से खुल रहा है, जहाँ से आप ये काउंसलिंग प्रोसेस प्रोसीड कर रहे हैं, जहाँ से आपने result देखा है, वहीं पर आपको ये कॉलेज अलॉटमेंट का जो है नोटिफिकेशन दिख जाएगा। तो आप उस कॉलेज अलॉटमेंट लेटर का क्या कर लेंगे, प्रिंट आउट निकाल कर रख लेंगे। ये आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जब Provisional Admission के टाइम में जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो काउंसलिंग फ़ी आपने पेमेंट की है उसकी रिसिप्ट भी दिखानी पड़ेगी और जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है उसका भी प्रिंट आउट आपको दिखाना पड़ेगा। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस आपका फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का रहा। सेकेंड राउंड काउंसलिंग और Provisional Admission वगैरह का वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगी, क्योंकि इस ये वीडियो अभी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अब लास्ट टॉपिक में बात करती हूँ, क्या boys N S T I W में एडमिशन ले सकते हैं। अब जैसा कि बहुत बहुत सारे N S T I W जो हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सीट है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सीट कहाँ है, N S T I W में भी है। तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक लड़के भी करते हैं, तो वो क्या N S T I W में एडमिशन ले सकते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। जो बॉयज़ हैं वो N S T I W में एडमिशन नहीं ले सकते। N S T I W का मतलब वो स्पेशली लड़कियों का ही कॉलेज है, वहाँ पर लड़के एडमिशन नहीं ले सकते हैं। आप जिस कॉलेज में जो नॉर्मल एन एस टी आई है, आई टी ओ टी है, वहाँ पर जो है आपको एडमिशन लेना होगा। बॉयज़ को N S T I W में आप एडमिशन नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो उस कॉलेज को चूज़ करने का आपका कोई मतलब नहीं निकलेगा, वो कॉलेज आपको रद्द कर दिया जाएगा, उस कॉलेज में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई आ गई होंगी। आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।